Hello and welcome to Let's Crack UPSC CSE। मैं हूं नंदिनी और आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट जो कि आई है Delhi Blast के एस्पेक्ट में। तो रिसेंटली एक सीआरपीएफ स्कूल है रोहिणी के इलाके में जो कि दिल्ली में लोकेटेड है, उसके बाहर एक बॉम्ब ब्लास्ट हुआ। उसने ज़्यादा जान माल का नुकसान नहीं किया, लेकिन उसका जो संबंध है वो काफ़ी सारी चीज़ों से लगाया जा रहा है, फिर चाहे वो इंडिया और कनाडा की रिलेशनशिप हो या फिर ऑन गोइंग जो फ्लाइट में बॉम्ब थ्रेट्स आ रहे हैं उससे रिलेटेड हो, कि उसी के बीच एक ग्रुप ने टेलीग्राम पर इस पर्टिकुलर ब्लास्ट की जिम्मेदारी ले ली है। और इसी पर्टिकुलर चीज़ को हम समझेंगे आज इस पूरे वीडियो के माध्यम से। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जो हमारा ये पूरा वीडियो है वो बेसिकली कवर करेगा पाकिस्तान और Khalistan ने ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है उस एस्पेक्ट को, दिल्ली पुलिस ने जो भी प्रोब्स इस पर्टिकुलर रिस्पॉन्सिबिलिटी के लेने के चलते अपनी तरफ से किए हैं टेलीग्राम को, उस एस्पेक्ट को भी हम कवर करेंगे। साथ ही साथ जिन लोगों को अभी भी जो दिल्ली में ब्लास्ट हुआ है उसके बारे में नहीं पता, तो हम उसको भी पॉइंट को हल्का सा टच करेंगे और समझेंगे कि ये जो पूरा एक्चुअल में दिक्कत हुई वो क्यों हुई, कैसे हुई और इसका क्या इम्पैक्ट है दिल्ली पर इन पर्टिकुलर। तो अगर हम इस चीज़ को डिस्कस करें तो हम देख सकते हैं कि इवन अभी भी जो दिल्ली है वो हाई अलर्ट पे है। ये जो पूरा ब्लास्ट हुआ है वो 2011 के ब्लास्ट को रेप्लिकेट करता है कि एक तरीके से डर का माहौल बनाने के लिए बेसिकली ये सब किया गया है। एंड उसी के चलते जो ये है हम पूरा डिस्कशन आज अभी इस पूरे सेशन के माध्यम से करेंगे। उससे पहले मैं आपको एक चीज़ अनाउंस करना चाहती हूँ जो कि है रिगार्डिंग आर बैचेस। तो हमारे प्लेटफॉर्म पर जो अभी डिस्काउंट चल रहा है 23 अक्टूबर तक जो वैलिड है वो 24,999 का है। मैक्सिमम बेनिफिट्स अवेल करने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं कोड NST LIVE, जिसके वाया जितना भी आपको एडिशनल बेनिफिट्स हैं वो मिल जाएंगे। साथ ही साथ आपको अभी अगर आप ये कोर्स लेते हैं 23 अक्टूबर से पहले पहले या 23 अक्टूबर को 11:59 तक, तो आपको अप टू 9 मंथ्स जो है वो Free extension भी मिलती है। 23 अक्टूबर के बाद मेजर प्राइस इंक्रीज होगा, तो अगर आप अपनी तैयारी चालू करना चाहते हैं तो अभी के अभी प्लेटफॉर्म पर साइन अप कीजिए, क्योंकि उससे आपको एक्सेस मिलेगी हमारे इंडिया के बेस्ट UPSC CSE एजुकेटर्स को। तो बिल्कुल भी देर मत कीजिए, अभी के अभी साइन अप कीजिए। फिर अगर हम डिस्कस करें ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है जिसके बारे में हमने ये पूरा वीडियो बनाया है उसके बारे में, तो हम देख पाएंगे कि टेलीग्राम का एक चैनल है बेसिकली जो कि आइडेंटिफाई किया जाता है एज Justice League इंडिया, जिस पे बेसिकली ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो एक Khalistan के ग्रुप ने ले ली है। एक पोस्ट जो था, जो सीसीटीवी का वीडियो था, उसके साथ शेयर किया गया है एंड इसके साथ ही एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग वार्निंग मैसेज भी दिया गया है जिसमें बेसिकली यही कहा गया है कि इंडिया जो है वो बिल्कुल भी हमको कमज़ोर ना समझे। जो मैसेज था वो बेसिकली एक वार्निंग थी हमारी गवर्नमेंट को, हमारी अथॉरिटीज़ को। अगर मैं आपको एक स्क्रीनशॉट दिखाऊं इस पर्टिकुलर न्यूज़ से रिलेटेड तो आप यहाँ देख पाएंगे कि कैसे ये जो सीसीटीवी का फुटेज है उसके साथ जो ये मैसेज है वो शेयर किया गया। मैं आपके लिए मैसेज भी लेके आई हूँ ताकि आपको एक बेटर अंडरस्टैंडिंग मिले, जिसमें कि क्लियरली लिखा हुआ है कि अगर इंडियन कावर्ड एजेंसी को ऐसा लगता है कि वो किसी भी हाल में हमारी कम्युनिटी के मेंबर्स को टारगेट कर सकते हैं और हमारी जो आवाज़ है उसको शांत कर सकते हैं, हमारी जो वॉइसेस हैं उसको शांत कर सकते हैं, साइलेंट कर सकते हैं, तो वो बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। वो अपने किसी भी भाड़े के गुंडे से हमारी जो ताकत है उसको तोड़ नहीं सकते, हमारी जो यूनिटी है उसको चैलेंज नहीं कर सकते, और अगर वो ऐसा करते हैं तो हमें दूसरा अटैक करने में दोबारा सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और उसके साथ उन्होंने जो हैशटैग यूज़ किया है वो किया है Khalistan जिंदाबाद, हैशटैग जेएलआई, जिससे कि क्लियर मोटिव्स जो हैं वो खालिस्तानीज के यहाँ पर दिख रहे हैं। तो इसी सब के चलते हमें ये जो पूरी न्यूज़ थी वो कवर करनी पड़ी, क्योंकि इस रिस्पॉन्सिबिलिटी के चलते ही और आईपी एड्रेसेस, सोर्सेज और जो हमारे परपिट्रेटर्स ऑफ द क्राइम है, यानी कि जिन्होंने भी ये ब्लास्ट जो है वो एक्चुअल में ऑर्गेनाइज किया है, उन तक पहुंचने के लिए जो दिल्ली पुलिस थी उन्होंने टेलीग्राम को एक लेटर लिखा जिसमें उन्होंने कहा कि आप हमको इस सब ये भी जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी टेलीग्राम पर ली गई आप उससे रिलेटेड हमको सारी इन्फॉर्मेशन दें ताकि हम अपनी इंटरनल सिक्योरिटी पे काम कर सकें और जो भी अक्यूज्ड हैं हम उन तक पहुंच सकें, ताकि ऐसे जो थ्रेट्स हैं वो हमारी कंट्री को बार बार ना आएँ। तो इसी के चलते ये जो पूरी न्यूज़ थी वो दोबारा से हाईलाइट हुई, क्योंकि ऑल्दो अभी भी जो दिल्ली है वो अंडर हाई अलर्ट है, जो मेट्रोज हैं, पब्लिक मीटिंग स्पेसेस हैं, वो सब बिल्कुल विजिलेंस के अंदर हैं। एनआईए, एनएसजी और ऐसी ही कई सारी मल्टी मॉडल एजेंसी की अप्रोच ली जा रही है दिल्ली को एक तरीके से सुरक्षित करने के लिए। But at the same time catching hold of the people who are responsible of this, यानी कि जो लोग इस पर्टिकुलर हादसे के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं उनको पकड़ना भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, जिसकी वजह से हमारी जो अथॉरिटीज़ हैं वो दिन रात लग के काम कर रही हैं। तो अभी तक जो ब्लास्ट से रिलेटेड अपडेट थी वो इतनी ही थी। और अगर मैं आप लोगों को, जिन लोगों ने अभी तक ब्लास्ट को अभी भी फॉलो नहीं किया, उनको अगर थोड़ा संक्षिप्त में बताऊं कि एक्चुअल में चल क्या रहा है या जो ब्लास्ट था वो किस प्रकार का हुआ, तो जो ब्लास्ट था वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा ब्लास्ट तो नहीं था, लेकिन एक डायरेक्शनल ब्लास्ट था जो कि एक डायरेक्शन में ही काम करता है, जिसकी वजह से जो इम्पैक्ट था ब्लास्ट का वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा था। करीब दो किलोमीटर तक जो थे वो शॉक वेव्स महसूस हुए, जिसके चलते जो शॉप्स और स्ट्रक्चर्स थे आसपास के वो डैमेज हुए, ग्लास पेन्स जो विंडोज़ थे वो टूटे हुए दिखाई दिए और आसपास की जो शॉप्स थी उनमें भी काफ़ी नुकसान देखा गया।
हालांकि कोई भी इंजर्ड नहीं हुआ इस ब्लास्ट से, लेकिन फिर भी इस ब्लास्ट को इग्नोर नहीं किया जा सकता। जैसा मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि यहाँ इस पर्टिकुलर ब्लास्ट को देखने के लिए एक मल्टी एजेंसी प्रोब का इस्तेमाल किया जा रहा है और अगर हम इस पर्टिकुलर ब्लास्ट को कंसिडर करें और देखें कि एक्चुअल में क्या प्रॉब्लम थी या एक्चुअल में क्या इम्पैक्ट था, तो आप देख पाएंगे, हालांकि ये फोटो ज़्यादा क्लियर नहीं है, लेकिन आप देख पाएंगे कि कैसे धुआं उठ के आ रहा है, जिसकी वजह से ऐसे सोर्सेज के चलते हमें पता चला है कि जो बॉम्ब का कंटेनमेंट था वो बेसिकली बॉम्ब में फॉस्फोरस और सल्फर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में था, जो कि आसपास के इलाकों से ही इकट्ठा किया गया था इस पर्टिकुलर बॉम्ब ब्लास्ट को अंजाम देने के लिए। अगर आईईडी देखें तो आईईडी में कई सारी मेटेलिक चीज़ें और छोटी-छोटी ऐसी चीज़ें होती हैं जिससे जो डिस्ट्रक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो सकता है, लेकिन इसमें सिर्फ फॉस्फोरस था, जिसके चलते जो स्मोक क्वांटिटी थी, जो प्लूम्स थे, वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिले। और इसी से हम ये भी रिलेट कर सकते हैं कि बेसिकली ये एक वार्निंग साइन ही था हमारी कंट्री के लिए, जो कि अदर कंट्री के लोग जो भी डिस्टर्बिंग एलिमेंट्स हैं वो हमारी कंट्री को थ्रेटन करने के लिए यूज़ करना चाह रहे हैं। तो यही था आज के सेशन में। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा हो तो please do like, share, comment and subscribe to our channel Let's Crack UPSC CSE. With this, this is me Nandini signing off for the day. Hope you like this information.